ओटीटी पे सबसे ज़्यादा फेमस heeramandi की ज्वेलरी से तो आप सभी ज्वेलरी एंथुजियास्ट प्रभावित हुए होंगे। सभी लोग सोच रहे होंगे कि कैसे आप इस लुक को किसी न किसी पार्टी में अपना लें। काश कोई ऐसा इवेंट हो जाए जहां आपको ऐसा कोई लुक लेने का मौका मिल जाए, क्योंकि जब तक शादियों का टाइम आएगा कहीं ये लुक ढल ना जाए। आप लोग बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे। बट क्या आप ऐसी नवाबी, क्योंकि ये तो 200 साल 100 साल पहले की यह कहानी दिखाई गई है, तो क्या आप एग्जैक्टली ऐसी ज्वेलरी आज की तारीख में अपना सकते हैं? इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं कि आपको heeramandi की ज्वेलरी का स्टाइल एसेंस अगर अपने लिए लेना है तो कैसे ले सकते हैं बिना एग्जैक्टली वैसी ज्वेलरी पहने। क्या चार चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। अगर उन चार एलिमेंट्स को अगर आप अपने ज्वेलरी एंसेंबल में इंक्लूड कर लेते हैं तो आप भी heeramandi के जो स्टाइलिस्ट और बड़े-बड़े डिज़ाइनर्स लग करके जो एक लुक लेके आ पाए हैं, जो गेटअप लेके आ पाए हैं, वो आप अपनी Personality के हिसाब से ला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। हाय, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्रा, आपका jewellery expert from Dazzles Fashion and Costume Jewellery. मैं आपको वीडियो में एंड में वो भी लुक दिखाऊंगा जो हमने आपके लिए क्यूरेटेड तैयार किया है। क्यों? क्योंकि वो आपके हिसाब से है। आपको थोड़ी ना किसी संजय लीला bhansali मूवी में एक्टिंग करना है जो एग्जैक्टली उतनी हैवी हैवी और कोई, अ, किरदार निभाना है। आपको अपनी Personality में आज के हिसाब से किस तरीके से heeramandi के ज्वेलरी एस्पेक्ट्स को शामिल करना चाहिए, वो मैंने जो लुक क्रिएट किया मैं आपको दिखाता रहूंगा लास्ट में, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। सबसे पहला पॉइंट, thank God कि हैवी नथ थोड़ी सी वापस आ गई है। हैवी नथ का मतलब ये नहीं कि नथ भारी है, इसका मतलब है कि नथ में काम बहुत सारा आने लग गया है। मनीषा कोइराला ने, सोनाक्षी सिन्हा ने कई जगह ऐसे सीन्स में, अदिति राव ने ऐसे कई सीन्स में नथ पहनी जहाँ पर नथ में थोड़ा काम था। इधर पिछले एक दो साल से ट्रेंड ही चल पड़ा था कि नथ बिल्कुल लाइट सी चाहिए, सिर्फ एक नग वाली चाहिए। बट thank God यहाँ पर नथ में आपको काफ़ी काम दिख रहा है। नथ में लटकन भी दिख रही है होठ के पास, वरना ऐसे बहुत सारे लोग होते थे जो सोचते थे कि यार होठ के पास अगर नथ में लटकन है तो कैसे दिखेंगे। ऐसा नहीं है, मैं तब भी कहता था कि अच्छे ही दिखेंगे। वो हम लोग थोड़े से कॉन्शियस हो जाते हैं क्योंकि शादी, वेडिंग, इन सब के लिए तैयार होना बार बार रोज़ का काम नहीं होता, थोड़ा सा अटपटा लगना लाजमी सी बात है। बट येस, नथ में काम आ रहा है, पर्ल का काम आ रहा है, पर्ल की चेन आ रही है, नथ छोटी भी आ रही है, बड़ी भी आ रही है, नथ में टिकड़े यानी अलग-अलग काम भी है, तो आप जैसी चाहें वैसी नथ के साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, राइट। आपको अब वैसा सोचने की ज़रूरत नहीं कि यार ये ट्रेंड है कि नहीं है। सेकंड, सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट जिसे आपको शामिल करना चाहिए वो है छपका। पूरी heeramandi मूवी में एक नवाबी लुक दिया गया है, उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको छपके का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। छपके के साथ साथ अलग-अलग हेयर स्टाइल जो मैं यहाँ पर इमेजेस में दिखा रहा हूँ उनसे भी आप काफ़ी इंस्पिरेशन ले सकते हैं। छपका आइसोलेशन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी खुद की वेडिंग में आप कोई गेटअप ले रहे हो, कोई थीम पार्टी का गेटअप है, आपको थोड़ा सा हल्का रखना है, उसके हिसाब से आप छपका हैवी लाइट हेयर स्टाइल और मांग टीके के साथ कॉम्बिनेशन रखना है कि नहीं रखना है, ये सोच सकते हो। देखो, पहला कॉम्बिनेशन है मांग टीका छपके के आधे साइज़ का रखिए और दोनों पहनिए। एक ये लुक हो गया। दूसरा लुक है कि आप सिर्फ छपका पहनिए, मांग टीके की कोई ज़रूरत नहीं है। छपके के साथ आप एक्सेसराइजेशन क्या क्या कर रहे हैं वो भी ज़रूरी है। ये ज़रूरी नहीं कि छपका पहना है तो गले में नेकलेस ज़रूरी है। ये छपका आप सिर्फ छपका ही पहन के जा सकते हैं एक पूरी की पूरी वेडिंग में। अगर आपकी दूर की थोड़ी सी वेडिंग हो, कोई खास ऐसी ना हो, सिर्फ छपका पहनिए। ज़्यादा हो इयरिंग के साथ कॉम्बिनेशन कीजिए, ज़्यादा हो ज़्यादा हो तो लाइट नेकलेस या हैवी नेकलेस के साथ भी कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। बट येस, छपका मैंडेटरी है। छपके में कुछ लोग ये गलती कर रहे हैं कि छपके को बाकी नेकलेसेस और इयरिंग के साथ मैच नहीं कर रहे हैं। ऐसा मत कीजिए, बुरा लगता है। मैंने एक आध लोगों को देखा है, मेकअप आर्टिस्ट लोग ये लुक क्रिएट कर रहे हैं, उनको शायद इतना ज़्यादा jewellery के बारे में नहीं पता होता है, तो ये गलती मत कीजिएगा। एग्जैक्टली स्टोन और क्वालिटी मैच रखिएगा। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट, आप कुछ भी करें चाहे ना करें, आप छपका पहने ना पहने, लेकिन पर्ल्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। देखिए, पर्ल हमारे ट्रेडिशन का बहुत बड़ा हिस्सा रहा है, चाहे वो हिंदू ट्रेडिशन हो या कोई भी ट्रेडिशन हो, मुस्लिम ट्रेडिशन हो, नवाबी कल्चर रहा हो, निज़ामी कल्चर रहा हो, सब में पर्ल बहुत ज़्यादा अहमियत रखे गए हैं। पर्ल बहुत प्रेशियस होता है। हम लोग, बहुत सारे लोग पर्ल से डरते रहते हैं कि यार कपड़े में तो पर्ल है नहीं। अब ऐसे थोड़ी कपड़े हीरे का पहनेंगे तभी हीरे की ज्वेलरी पहनेंगे, ऐसा नहीं होता है, राइट। तो पर्ल को शामिल करिए, आप अपने आप ही heeramandi के ज्वेलरी का ट्रेंडी लुक ले लेंगे। पर्ल यहाँ पर नेकलेस में इंक्लूड कर सकते हैं, किसी भी इयरिंग में इंक्लूड कर सकते हैं, नथ में इंक्लूड कर सकते हैं। सिर्फ नथ पहन लीजिए और इयरिंग पहन लीजिए, लेकिन दोनों में पर्ल का काम रख के देखिए, आप देखिए कितने कमाल के दिखते हैं। इसलिए पर्ल मोस्ट एसेंशियल। पहले भी मैं हमेशा से कहता आया था, ये heeramandi पे डिपेंडेंट नहीं था, बट येस heeramandi आ गई है तो थोड़ा सा एक्सेप्टेंस शायद आपका बढ़ जाए पर्ल्स की तरफ। पहनिए, ग्रेसफुल भी लगेगा, इररिस्पेक्टिव कि आपकी एज क्या है। आप ट्वेंटीज़ थर्टीज़ में है तो भी आप कमाल दिख सकते हैं, फिफ्टीज़ सिक्सटीज़ में है तो भी पर्ल हमेशा से ग्रेसफुल तो रहा ही है। फोर्थ पॉइंट, ये भी सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको जो ज्वेलरी पहननी है वो पोल्की और जड़ाऊ की पहननी है। कोई भी एरी गैरी आर्टिफिशियल ज्वेलरी मत पहनिए। पोल्की की ज्वेलरी पहनिए, रॉयल लुक आता है। आ, कुंदन की ज्वेलरी पहन सकते हैं, रॉयल लुक आता है। जड़ाऊ ज्वेलरी पहन सकते हैं, जो छिलाई का काम होता है, जैसे मैं इमेजेस में दिखा रहा हूँ, उसकी मल्टी कलर ज्वेलरी पहनिए विद पर्ल्स विद नग, बहुत अमेजिंग लुक आएगा। अगर आपको एक्चुअली में एसेंस कैप्चर करना है ना, तो आप जड़ाऊ ज्वेलरी की तरफ जरूर ज़रूर जाइए। जड़ाऊ प्लस पर्ल्स में अगर आपको काम मिल जाए तो बेहतरीन, इससे अच्छा लुक गेटअप कोई आ ही नहीं सकता। बाकी जो पहले के तीन एस्पेक्ट्स मैंने आपको बताए थे वो भी ध्यान रखिए। अब मैं आपको वो लुक दिखाता हूँ जो हमने आपके लिए तैयार किया है। यहाँ पर हमने तीन जो ब्राइड्स यूज़ की हैं, तीनों में अलग अलग आपको ज्वेलरी का गेटअप दिखेगा, बट तीनों में हमने उन चीज़ों का ध्यान रखा है जिससे कि ओवरऑल जो heeramandi का जो एक गेटअप, जो एक लुक है, जो एक एसेंस है, वो मिस ना हो। आपको ये लुक कैसा लगा मुझे नीचे ज़रूर बताइएगा। आपको अगर ये गेटअप लेना हो तो हमारी तरफ से आपके लिए स्टाइलिंग तो हमेशा से फ्री रही ही है। आप हमारे Website dazzlesjewellery.in पे जाइए, वहाँ पर चैट का बटन है, उसे हिट कीजिए, क्लिक कीजिए और हमसे आप डायरेक्टली जुड़ जाइए। आपको किसी भी ओकेजन के लिए कोई भी ज्वेलरी स्टाइलिंग में हेल्प चाहिए, आपका बजट बताइए, उसमें दस तरह के क्वेश्चंस भी हैं, मैं आपसे पूछूंगा और उसके हिसाब से आपको ज्वेलरी क्यूरेट करके दे दूंगा। हमारी Website पे दस पंद्रह हज़ार से ज़्यादा ज्वेलरी पीसेस हैं, सो डोंट वरी, आपको ज्वेलरी तो मिल ही जाएगी। बट येस, जब एक बार माइंड क्लियर हो जाता है कि हाँ ये चीज़ आपकी Personality के हिसाब से बेस्ट लगने वाली है, तब ज्वेलरी लेना आसान हो जाता है। सिर्फ प्रीमियम ज्वेलरी से काम नहीं बनता, अपने ऊपर भी खूबसूरत दिखना चाहिए। इसीलिए हम Dazzles Jewellery में कहते हैं कि we craft jewellery that celebrates you. मिलते हैं जल्दी अपने अगले वीडियो में, जो कि शायद आप में से ही किसी सब्सक्राइबर ने हमें सजेस्ट किया हो। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मैं आपको जल्द ही मिलता हूं अगले वीडियो में। This is your host Saumitra Singh from Dazzles Fashion and Costume Jewellery.